हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं Sangeeta from LearnoHub, the free learning platform, जहां पढ़ सकते हैं math, science, SST absolutely free at LearnoHub.com। बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे ICSE क्लास 10। टॉपिक हमारा है Climate of India part 1। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का चैप्टर Climate of India. तो चैप्टर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि हम इंडिया में रह रहे हैं तो हमें अपने यहाँ का क्लाइमेट जो है वो पता होना चाहिए। और साथ ही साथ ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये हमारे एग्ज़ाम पेपर में ज़रूर आएगा यहाँ से क्वेश्चन। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं Climate of India. तो यहाँ पर सबसे पहले क्लाइमेट का Introduction जो है वो हम देखेंगे। अभी क्लाइमेट क्या होता है, किसी जगह का अगर हम देखें कि भाई वहाँ पर गर्मी है या फिर हर समय क्या है वहाँ पर बारिश होती रहती है, या वहाँ पर का जो आ, देखे हमें फिनोमिना जो दिखे वो क्या है बहुत ठंडा है या फिर वो नॉर्मल सा है। तो ये जो हमें पता चलता है इसको एक लंबे टाइम तक की स्टडी, ठीक है, जहाँ पर क्या है 25 टू 30 इयर्स तक स्टडी की गई हो किसी जगह की, फिर हम कह सकते हैं ये रीजन जो है वो गर्म है, ये रीजन जो है ये बहुत ठंडा है। तो ये क्या है, एक लंबे समय तक की गई स्टडी का परिणाम है जिसको हम कहते हैं क्लाइमेट। नेक्स्ट हमने सुना है वेदर, है ना। इसको हम लोग क्यों बोल रहे हैं क्लाइमेट वेदर, क्योंकि ये चीज़ें जानना ज़रूरी है। कई बार क्या है कि लोग जो है जब बातें करते हैं तो यू, आ, बोल देते हैं आज का क्लाइमेट बड़ा अच्छा है, अभी क्या है अभी इस समय में बहुत गर्मी हो रही है, अभी क्या है शा, शाम को बारिश हो गई और हम देख रहे हैं रात में मौसम जो है वो ठीक ठीक हो गया, जो गर्मी बहुत ज़्यादा थी वो शाम में क्या है उससे का, काफ़ी राहत आ गई। तो लोगों ने बोला कि आज का क्लाइमेट जो है, किसी ने बोला आज का क्लाइमेट जो है वो बड़ा अच्छा है, तो यहाँ पर क्या है गलत बोला। क्लाइमेट जो है वो thirty, twenty five to thirty years तक की जो स्टडी है उस बेस पर निकाला गया रिजल्ट है। वहीं पर वेदर जो है वो डे टू डे या फिर कह सकते हैं कुछ घंटों का जो अंतर है उस पर ये निकाला गया निष्कर्ष है वेदर, जो, जो कि अभी हमने बोला कि सुबह क्या है बहुत गर्मी है, हम कह रहे हैं आज का वेदर जो है बहुत गर्म है, आज का वेदर ठंडा है। नेक्स्ट डे हमने बोला आज का वेदर जो है वो ठंडा है, तो ये हो गया वेदर। एक हम सीज़न भी सुनते हैं, ठीक है, तो सीज़न क्या होता है, थ्री टू फोर मंथ तक ये हम देखते हैं कि किस तरीके का वेरिएशन जो है वो चल रहा है। जैसे हम बोलते हैं अभी क्या है विंटर्स हैं, हम बोलते हैं अभी समर्स हैं, अभी क्या है रेनी सीज़न है। तो ये हमारे सीज़न है जो थ्री टू फोर मंथ तक चलते हैं। क्लियर? तो इसमें कोई डाउट नहीं रखना है। अब आते हैं हम क्लाइमेट पर। तो किसी भी कंट्री का जो क्लाइमेट होता है वो बेस होता है कई सारे फैक्टर्स पर। अब वो फैक्टर्स क्या है? फैक्टर है टेम्परेचर, <clears throat> फैक्टर है रेनफॉल, फैक्टर है एटमॉस्फेयर एंड फैक्टर है उस जगह की जो विंड्स होती हैं उनका डायरेक्शन, ठीक है, डायरेक्शन ऑफ विंड्स। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं वो किसी भी जगह का जो क्लाइमेट है उसको इन्फ्लुएंस करते हैं।
अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इंडिया की, तो चलिए आइए देखते हैं इंडिया के क्लाइमेट की बात। तो इंडिया का क्लाइमेट अगर हम देखें तो ये मेनली बेस्ड होता है किस पर, ठीक है। मेनली यहाँ पर देखें तो यहाँ का जो क्लाइमेट है वो क्या होता है, इन्फ्लुएंस होता है किससे, एक तो आता है आपका किससे, डायरेक्शन ऑफ विंड से, ठीक है, ये इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरा हम देखें हिमालय रिलीफ जो है वो हम देखेंगे। हिमालय जो कि क्या होता है कि हमारी rest, rest of the Asia जो है उससे क्या है करता है, भारत को अलग करता है। और साथ ही साथ जो हमारा मिड एशिया है, मिडिल एशिया है, वहाँ से आने वाली ठंडी हवाएं जो है, जो कि बहुत ठंडी अगर वो इंडिया में आती तो इंडिया जो है वो एक कोल्ड डेजर्ट होता, उससे हमारा बचाव करता है। तो इस तरीके से हमारा, अ, जो क्लाइमेट है वो अब हम आगे स्टडी करेंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर अगर हम देखें north to south extent of India, ये अभी पिछले चैप्टर में ही हमने देखा था। नॉर्थ टू साउथ एक्सटेंट जो कि हमने लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट देखा था, है ना, तो ये आपका 8 डिग्री, ठीक है, 8 डिग्री एन, यानी नॉर्थ से कहाँ पर आता है, 37 डिग्री एन, है ना। तो ये हमारा क्या है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट, या कह सकते हैं नॉर्थ टू नॉर्थ, ठीक है। ये तो हमने वर्ल्ड के वे में देखा था, और जब हम बात कर रहे हैं इंडिया के बारे में तो ये हमारा कितना आता है, यहाँ नॉर्थ से ये साउथ, 8 डिग्री साउथ, ओके, तो ये आता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं वही कश्मीर तो से कन्याकुमारी जो है, इसको हम देखते हैं तो यहाँ से यहाँ तक हमें जो क्लाइमेट है उसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलता है। एक ही देश में हमें बट क्या है, बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलता है। इसका कारण वही अभी हमने देखा कि मेन हमारे यहाँ क्या फैक्टर्स है, फैक्टर हमारे यहाँ जो मानसूनी विंड्स हैं वो है, फैक्टर हमारे यहाँ जो हिमालय है वो है, ठीक है। तो ये मानसून जो है ये यहाँ का मेन फैक्टर है कि यहाँ से यहाँ तक जो है, यानी कि नॉर्थ टू साउथ जो हमारा एक्सटेंट है उस पर हम देखें तो हमारे यहाँ क्लाइमेटिक चेंजेस जो है वो बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। और इसका रीज़न यही है कि हमारे यहाँ मानसूनी विंड्स जो हैं वो पाई जाती हैं, जो कि हमारे यहाँ मानसून जो है, क्लाइमेट जो हमारा है मानसूनी है, जिसकी वजह से क्या है कि विंड्स जो है वो आ, क्या होती हैं, मानसून के अकॉर्डिंग वो विंड्स जो है उनका डायरेक्शन चेंज होता रहता है। जैसे अगर हम देखें तो गर्मियों में इसका डायरेक्शन जो है वो कहाँ पर होगा, देखिए विंड्स जो है हमेशा कैसे चलती हैं, ये चलती हैं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ, ठीक है। अभी हम इस इन चीज़ों को आगे समझते चलेंगे। तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड्स जो है वो चलती हैं, जिसकी वजह से हम देखते हैं समुद्र से हमारे जो स्थल है इधर की तरफ विंड्स जो हैं वो चलती हैं। वहीं पर ठंडियों में हम देखें तो चूँकि हमारे यहाँ क्या है, हम जो हिमालय वाली रेंज देखें या ये इधर प्लेन्स की तरफ देखें तो हमारे यहाँ क्या है, इधर की तरफ, इधर की तरफ ठंडी बहुत पड़ती है। तो यहाँ पर क्या है, हाई प्रेशर बन जाता है और समुद्र जो है वो क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा न गर्म होते हैं न ठंडे होते हैं। तब वो विंड्स जो हैं वो कहाँ पर चलती हैं, तब ये high pressure to low pressure तब भी चलेंगी, ये हमेशा ही high pressure to low pressure चलेंगी। लेकिन अब हमने कहा कि हमारे यहाँ, हमारे देश में अब इस समय क्या है, हाई प्रेशर है, ठंड बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से लो प्रेशर यानी समुद्रों की तरफ ह-, हवाएं जो हैं वो चलती हैं, ठीक है, जो कि हमारे क्लाइमेट को इफेक्ट करती हैं। Okay, vast north south extent of India, unique climate जो अभी हमने समझा, नॉर्थ टू साउथ हमें देखने को मिलता है। इसका मेन फैक्टर जो है unify, uh, one factor which unify climate of India is the fact of monsoons, ठीक है। अभी हमने देखा ये मानसून जो है इनमें विंड जो है उनका डायरेक्शन चेंज होता रहता है, describe as tropical monsoon type, और इसी वजह से हमारे यहाँ जो मानसून है उसको हम ट्रॉपिकल मानसून टाइप कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि देखिए हमारी जो अर्थ है, अगर हम इसको देखें, हमारी अर्थ है, इस यहाँ क्या है, इक्वेटर है। इक्वेटर क्या करता है, अर्थ को दो भागों में बांटता है। अब ये इक्वेटर से अगर हम साढ़े तेईस डिग्री यानी twenty three and half degree north चलते हैं तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हमें मिलती है, ठीक है। और साउथ की तरफ आते हैं तब भी क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है। अब इसके बाद ये क्या है, 66 एंड हाफ डिग्री, ठीक है। अभी तो नॉर्थ वाला जो जोन है उसकी बात हम अभी करते हैं, इक्वेटर से नॉर्थ की तरफ, ठीक है। दोनों तरफ वैसा ही दिखेगा, इसलिए हम लोग नॉर्थ जो है उसको समझ लेंगे, वही साउथ पे अप्लाई होगा। सॉरी सॉरी अभी मैंने साढ़े सिक्सटी सिक्स एंड हाफ बोला, ये क्या है, ट्वेंटी थ्री एंड हाफ, ठीक है, ट्वेंटी थ्री एंड हाफ। फिर इसके ऊपर हम जाते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन और इधर नीचे आते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से, तो ये आता है आपका sixty six and half degree. तो यहाँ पर क्या है, हम देखते हैं ये वाला जो जोन है, ठीक है, आपका जो, आ, इक्वेटर है, इक्वेटर से हम नॉर्थ जाए चाहे साउथ जाए, दोनों साइड पे क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तक, यहाँ तक जो है वो ट्रॉपिकल क्लाइमेट जो है वो पाया जाता है। क्यों? क्योंकि सनरेज जो है वो सबसे ज़्यादा इसी जोन में पड़ती हैं। इसको भी हम कैसे जानेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेते हैं। अब ये क्या है, ये सन है। जैसे आप टॉर्च जलाएंगे तो आप देखेंगे सबसे ज़्यादा रोशनी जो है वो कहाँ पर पहुँचेगी, सबसे ज़्यादा लाइट बिल्कुल सीध में ही पहुंचेगी। तो इसी वजह से ये जो पोर्शन है यहाँ पर क्या है, यहाँ पर गर्मी ज़्यादा होती है। यहीं पर क्या है कि इसके बाद ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन तक हम देखते हैं ये जो रेज है वो क्या है, तिरछी हो जा रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा धूप जो है वो नहीं होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं होती, तो यहाँ का जो Climate होगा वो कैसा होगा, इस जगह का जो Climate होगा वो ना बहुत ज़्यादा गर्म होगा ना बहुत ज़्यादा ठंडा होगा। वहीं पर क्या है, हम बिल्कुल क्या है पोल्स की तरफ जाएं, चाहे नॉर्थ या साउथ, साउथ, यहाँ पर क्या है सनरेज जो है वो बिल्कुल नहीं आती है, जिसकी वजह से यहाँ बहुत ठंडा है। ओके, क्लियर यहाँ तक? तो यहाँ पर अभी हमने बात किया ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, हमारे देश से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो होकर गुजरती है, जो हमारे देश को दो बराबर भागों में बांटती है। एक तरफ नॉर्थ टेम्परेट जोन, ठीक है, अगर हम देखें, अब देखिए मैप जो है अब यहाँ बना तो रही हूँ मैं, वो सही बनेगा नहीं, तो बस हम लोग ऐसे देख ले रहे, ठीक है। तो यहाँ से क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो जाती है north temperate zone and south tropical zone, इसमें ये डिवाइड करती है। तो हमारे हम देखें ये जो एरियाज़ हैं ये क्या है, कोस्टल एरियाज़ हैं, जिसकी वजह से यहाँ का जो आ, हमको Climate दिखाई देता है वो कैसा होता है, ना बहुत ज़्यादा ठंडा होता है ना बहुत ज़्यादा गर्म होता है। यहीं पर नॉर्थ की तरफ जाएँ, गर्मियों में बहुत गर्म होता है और ठंडियों में बहुत ठंडा हो जाता है, ठीक है। इधर प्लेन्स की तरफ अगर हम देखते हैं इधर तो ठीक है, तो इस तो इस वजह से हमारे यहाँ का जो Climate है उसे हम ट्रॉपिकल मानसून टाइप Climate कहते हैं। चलिए अब देखते हैं variation and contrast in climate. तो जो हमारे यहाँ का Climate है उसमें वेरिएशन किस तरीके से है, कंट्रास्ट, इसके बारे में हम बात करेंगे। देखिए सबसे पहले हम देखेंगे कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो क्या करती है, हमारे देश को दो बराबर भागों में बांटती है, एक नॉर्थ टेम्परेट एक साउथ ट्रॉपिकल जोन, जैसा अभी हम लोगों ने डिस्कस किया। तो सबसे पहले नॉर्थ वाला जो पार्ट है इसके बारे में हम बात करेंगे। ड्यूरिंग समर ये कैसा होता है, तो ड्यूरिंग समर ये ऐसा होता है कि बहुत आ, समर में ये है कि काफ़ी गर्म होता है और वहीं ठंडियों में जो है ये बहुत ज़्यादा ठंडा होता है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल की बात अगर हम करें, ठीक है, एग्जाम्पल की हम बात करें तो यहाँ राजस्थान में हम देखें तो गर्मियों के टाइम में देखा जाए तो यहाँ 50 डिग्री तक टेम्परेचर जाता है, 50 डिग्री तक जाता है। इससे हम क्या समझ सकते हैं कि भाई बहुत गर्म होता है। वहीं पर हम देख रहे हैं किस तरीके से ये वेरी करता है। वहीं पर नॉर्थ वाले ही पार्ट में हम देख रहे हैं कि या कश्मीर की तरफ आपका द्रास है, वहाँ पर क्या है माइनस फोर्टी तक आ जाता है, यानी कि बहुत ठंडा है। गर्मी में हम देख रहे हैं राजस्थान में 50 डिग्री तक, वहीं पर द्रास में ठंडियों के टाइम में माइनस फोर्टी तक आ जाता है। तो यहाँ पर वेरिएशन जो है वो हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। The places to the south of Tropic of Cancer, अब साउथ की तरफ हम चलते हैं। तो जैसा कि अभी हमने समझा था, फिर से आते हैं अपने इस पे, जो अभी हमने देखा कि हमने क्या देखा था कि इक्वेटर है, दो बराबर भागों में बांटता है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, तो यही वाला जो रीजन है, ठीक है, tropic of equator to tropic of Cancer, दोनों साइड पे नॉर्थ और साउथ, यहीं पर क्या है सनरेज जो है, लाइट जो है वो क्या है, वो ज़्यादा पड़ेंगी इसी रीजन में, है ना। बिल्कुल सीधा अगर टॉर्च वाली बात अभी हम लोगों ने देखा था कि जब जलाएंगे तो बिल्कुल सीधे जो रहेगा पोर्शन उसमें ज़्यादा रोशनी आएगी और जैसे जैसे क्या है तिरछी होती जाएगी वैसे वैसे कम होगी। वहीं यहाँ पर लाइट और उसकी रेज कह लीजिए उसका भी असर होता है। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि इस वजह से क्या है, ये रीजन जो है ये गर्म रहता है, ओके। लेकिन अगर यहीं पर हम देखें ये क्या है, काफ़ी गर्म रहता है, लेकिन यहीं पर अगर हम देखें कि हमारे यहाँ ये जो हमारा, अ, क्योंकि ये क्या है इक्वेटर के ज़्यादा करीब है, जो हमारा साउथ पार्ट है ये इक्वेटर के ज़्यादा करीब है, तो इस वजह से क्या है ये पोर्शन जो है वो बहुत गर्म रहना चाहिए, ठीक है, जो हमारा अभी हमने साउथ वाला पोर्शन देखा तो ये गर्म बहुत रहना चाहिए, बट ऐसा है नहीं। ऐसा क्यों नहीं है वो भी हम समझते हैं। ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि इधर क्या है हमारे, आ, हम देख रहे हैं साउथ वेस्ट और साथ ही साथ साउथ ईस्ट, ये दोनों तरफ हमें क्या दिख रहा है, या फिर कह सकते हैं वेस्ट और ईस्ट दोनों तरफ हमें समुद्र दिख रहे हैं। ये समुद्र जो दिख रहे हैं इसी वजह से क्या है कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं फील होती, जबकि क्या है इक्वेटर के करीब ये पोजीशन है फिर भी, ओके। और इसी वजह से इस एरिया का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा वेरी नहीं करता है, यानी कि इस जगह पर हम देखेंगे तो बहुत ज़्यादा न तो ठंडी पड़ती है न तो बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है। जैसे अगर हम बात करें बेंगलुरु, बेंगलुरु जो है वहाँ पर हम देखें तो न तो बहुत ज़्यादा गर्मी होगी न बहुत ज़्यादा ठंडी होगी, ऐसे ही हम बात कर सकते हैं। चेन्नई है, मुंबई है, इन जगहों का टेम्परेचर जो है अगर हम एवरेज देखें तो 20 डिग्री के आसपास होता है। और साथ ही साथ वेरी कितना करता है इन जगहों का टेम्परेचर गर्मियों में और सर्दियों में अगर हम देखते हैं थ्री टू फाइव डिग्री, बस ऐसा ही यहाँ पर वेरिएशन देखने को मिलता है। तो जैसा कि अभी हमने देखा कि जो साउथ पार्ट हमारा है वो बहुत गर्म हो सकता था, चूँकि क्या है इधर समुद्र है इस वजह से ये बहुत गर्म नहीं है, और इसी वजह से क्या है कि हमारे यहाँ ट्रॉपिकल मानसून कहते हैं। The places situated on the vast east west coast line of India experience equable और मैरीटाइम टाइप ऑफ क्लाइमेट, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ईस्ट वेस्ट कोस्ट लाइन ये है ना आपकी वेस्ट कोस्ट लाइन और ईस्ट कोस्ट लाइन, तो यहाँ पर हम देखते हैं क्लाइमेट जो है, क्लाइमेट ध्यान रखिएगा, तो ये क्या है एक लंबे टाइम तक की स्टडी जो है वो देखी गई है, उसी बेस पर कहा गया है। तो यहाँ पर इक्वेबल या मैरीटाइम टाइप ऑफ क्लाइमेट जो है वो देखा जाता है। वहीं पर हम देख रहे हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है उसकी वजह से जो नॉर्थ वाला हमारा पार्ट है वहाँ पर क्या है place to the Places to the north of Tropic of Cancer experience continental type of climate. ठीक है, कि यहाँ पर क्या है, गर्मियों में ज़्यादा गर्म और सर्दियों में ज़्यादा ठंडा, इस तरीके का क्लाइमेट पाया जाता है। चलिए बच्चों बात करते हैं बी, जो कि है रेनफॉल। रेनफॉल अगर हम देखें हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा वेरी करती है, मतलब ये वेरी वेरिएशन जो है वो इतना ज़्यादा हमें देखने को मिलता है कि कोई एरिया ऐसा है जहाँ पर वर्ल्ड की हाईएस्ट रेनफॉल होती है, वर्ल्ड की हाईएस्ट एनुअल रेनफॉल पाई जाती है हमारे यहाँ, और वहीं पर एक एरिया, कुछ एरिया जो है वो ऐसे हैं जहाँ पर ड्रॉट लाइक कंडीशन पाई जाती है। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं। द एनुअल रेनफॉल वेरीज, बहुत ज़्यादा वेरी करती है। Highest rainfall in the world कहाँ पर पाई जाती है? मेघालय। मेघालय में चेरापूंजी से इले चेरापूंजी से 16 किलोमीटर के डिस्टेंस पर मैसिनराम है, जहाँ पर 1187 सेंटीमीटर से ज़्यादा एनुअल रेनफॉल पाई जाती है। वो ज़्यादा कुछ भी हो सकती है ना, तो इससे ज़्यादा एनुअल रेनफॉल पाई जाती है इस एरिया में, जो कि वर्ल्ड की हाईएस्ट एनुअल रेनफॉल है। वहीं हम देखते हैं राजस्थान की तरफ, यहाँ पर अगर हम देखें तो रेनफॉल 25 सेंटीमीटर से भी कम होती है एनुअल रेनफॉल। सोचिए एनुअल रेनफॉल का ये कंडीशन है कि 25 सेंटीमीटर से भी कम पाई जाती है। तो कहीं पर क्या है, बहुत ज़्यादा है और कहीं पर बहुत कम है। उसी तरीके से ये कलर आपको बहुत सारा दिख रहा है यहाँ पर, उससे आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा वेरिएशन जो है वो पाया जाता है रेनफॉल में। हमारे यहाँ जो रेनफॉल होती है उसका रीज़न है मानसूनी विंड्स। मानसून जो है उनकी वजह से हमारे यहाँ मेन जो रेनफॉल होती है वो उसी वजह से होती है। अब ये मानसूनी विंड्स जो है ये कैसे रेनफॉल लाती हैं, क्या है, ये चीज़ें हम अभी देखते हैं। यहाँ देख लेते हैं इरेटिक नेचर ऑफ मानसून, जो कि क्या है, बहुत ज़्यादा तबाही जो है वो लाता है। हम देखते हैं उत्तराखंड हो गया, बिहार हो गया, ये ऐसे एरियाज़ हैं यहाँ पर क्या है हर ईयर बहुत ज़्यादा फ्लड आता है, जो कि बहुत ज़्यादा नुकसान करके जाता है, है ना। और वहीं पर कुछ एरिया बिल्कुल ही क्या है वहाँ पर कंडीशन जो है वो बहुत बुरी होती है, वहाँ पर रेन ना होने की वजह से। अब थोड़ा सा डायरेक्शन जो है वो हम देख लेते हैं। ये है वेस्ट, ये है ईस्ट और ये है साउथ। तो क्या होता है मई में, अप्रैल मई में हम देखें, ठीक है, तो उस समय में क्या होता है, ये जो हमारे यहाँ एरिया है, ठीक है, नॉर्थ की तरफ, तो यहाँ पर हम देखें यहाँ पर क्या होता है, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही होती है, ठीक है, यहाँ पर बहुत गर्मी पड़ रही होती है। गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ी, इसका मतलब यहाँ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। टेम्परेचर ज़्यादा है, इसका मतलब यहाँ की एयर जो है वो राइज करने लगती है, जिसकी वजह से यहाँ पर लो प्रेशर बनता है। अब साउथ वेस्ट में हम क्या देखते हैं, अरेबियन सी है। अब सी जो है वो तो उतना गर्म होगा नहीं, तो वहाँ का टेम्परेचर क्या है, कम है, ठीक है, कम टेम्परेचर, तो हवा जो है वो क्या होगी, विंड जो है वो डेंस होगी। डेंस होने की वजह से क्या है, यहाँ पर हाई प्रेशर बनेगा। क्लियर है।
एयर ठंडी है तो वो डेंस है, ठंडी है मतलब वो क्या है, डेंस होगी, डेंस होगी तो क्या होगा, वहाँ पर हाई प्रेशर बनेगा। जहाँ पर क्या है, टेम्परेचर ज़्यादा है तो वहाँ पर एयर क्या होगी, वो राइज होगी, ठीक है। गर्म एयर या फिर टेम्परेचर ज़्यादा तो वो क्या होती है, राइज होती है, जिसकी वजह से वहाँ पर लो प्रेशर बनता है। अब आपको ये हमेशा के लिए ध्यान रखना है कि विंड्स हमेशा ही high pressure to low pressure चलती है, ठीक है। ये बिल्कुल ध्यान रखना है, कभी भूलना नहीं है, कभी कोई कंफ्यूजन नहीं रखनी है कि विंड्स जो है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलती हैं। जैसे आपने रिवर देखा है, रिवर क्या करती है, ऊपर से नीचे की तरफ आती है। जब वो ऊपर से आती है तो उसमें बहुत ज़्यादा फ्लो होता है, ठीक है। ऊपर से जब वो शुरुआत में आ रही है, शुरू हो रही जहाँ से, ऊपर से प्रेशर ज़्यादा है तो हाई प्रेशर से कहाँ जा रही है, लो प्रेशर जा रही है रिवर। बस वही चीज़ विंड्स के साथ भी है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाती है। हाई प्रेशर कहाँ बनता है, जहाँ पर टेम्परेचर जो है वो कम रहेगा, वहाँ पर हाई प्रेशर बनेगा। क्लियर, इसमें कोई डाउट्स नहीं रखने हैं। अब क्या होता है, साउथ वेस्ट जो है इधर से मानसूनी विंड जो है वो आती हैं, अपने साथ अरेबियन सी है, बहुत सारा मॉइस्चर जो है वो ले, लेते हुए आगे बढ़ती हैं। जब ये आगे बढ़ती हैं, यहाँ पर क्या है, हमारे वेस्टर्न घाट्स हैं, ये जो वेस्टर्न घाट्स हैं इनसे ये टकराती हैं, जिसकी वजह से क्या है, काफ़ी सारी रेनफॉल जो है वो यहीं पर हो जाती है, काफ़ी सारी बारिश यहाँ पर ही हो जाती है, कुछ और आगे बढ़ती हैं तो जिसकी वजह से ये आगे का पोर्शन जो था वो हमने देखा कुछ रेनफॉल जो है वो यहाँ पर भी होती हैं, ठीक है, कुछ आगे बढ़ी, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा बारिश हो गई, थोड़ा आगे गई वो। अब उसके आगे क्या है, उसके आगे अब इनमें इनका मॉइस्चर जो है वो भी ख़त्म हो जाता है, जिसकी वजह से ये आगे का कलर जो हमको लाइट कलर से दिख शो हो रहा है, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर रेनफॉल जो है वो बहुत कम होती है, ना के बराबर होती है, क्योंकि सारी रेनफॉल जो है वो यहाँ हो जाती है, जो विंड्स जो है वो इधर आ रही थी मानसूनी विंड्स वो। अब इसके अलावा कुछ जो है यहाँ ऊपर की तरफ उठती हैं जो कि इस वाले पोर्शन में आती हैं, और इधर नॉर्थ में हिमालय है उससे टकराती हैं और उसके बाद नॉर्थ की तरफ रेनफॉल होती है, ठीक है। तो इस वजह से ये वाला जो एरिया है यहाँ पर रेन होती है। क्लियर। अब ये जो साउथ वेस्ट मानसूनी विंड्स हैं ये क्या है, जब ये उठ रही हैं कुछ यहाँ पर डिवाइड हो जाती हैं जो कि ईस्ट की तरफ आगे बढ़ती हैं। जब ये आगे बढ़ती हैं, दूसरा क्या है, बे ऑफ बंगाल है, तो यहाँ पर भी क्या है, यहाँ से भी वो और ज़्यादा मॉइस्चर लेती हैं, यहाँ से भी विंड जो है वो उठती हैं और मॉइस्चर लेते हुए, और यही विंड जो है वो आगे निकल जाती हैं, जो कि हम ईस्ट की तरफ देखते हैं रेनफॉल होती है वो ज़्यादा इन्हीं की वजह से होती है। कुछ जो है वो टर्न हो जाती हैं इधर नॉर्थ की तरफ और इधर रेनफॉल कराती हैं। अब यहाँ पर हमने क्या देखा, हमने देखा कि ये वाला जो रीजन है, चूँकि क्या था यहाँ वेस्टर्न घाट थे, इस वजह से उन्होंने आगे नहीं बढ़ने दिया, इस वजह से यहाँ पर रेन कम हुई।
दूसरा, जब ये ईस्टर्न कोस्ट की तरफ ये आगे चलती हैं तो हमने देखा ये क्या है, यहीं से ऊपर निकल गई, तो ये जो ईस्टर्न घाट हमारे हैं ये भी क्या है, ये भी सूखे रह जाते हैं, यहाँ पर भी बारिश नहीं होती है। अब उसके बाद हम देखते हैं राजस्थान वाला एरिया। ये जो राजस्थान वाला एरिया है यहाँ पर भी क्या है, बारिश नहीं हो पाती है क्योंकि यहाँ पर अरावली पर्वत है। अब जब ये हमने क्या देखा कि जब ये विंड्स यहाँ पर उठ रही हैं, यहाँ पर वेस्टर्न घाट्स है, उनसे ये टकराई और यहाँ बारिश हुई। इधर आगे बढ़ी, यहाँ पर हिमालय है, उससे टकराई, आगे बढ़ी। इधर क्या है, गारो खासी जयंता जन, जयंतिया पहाड़ियाँ हैं, उनसे टकराई और इधर रेनफॉल हो गई, ठीक है। लेकिन ये राजस्थान की तरफ क्यों नहीं जा पाती हैं, क्योंकि क्या होता है, यहाँ पर अरावली पर्वत है, जब ये विंड जो है वो चल रही हैं तो यहाँ पर टकराने के लिए सामने मिला, इधर भी क्या है सामने मिला, इधर भी सामने मिला, बट इन दोनों का डायरेक्शन जो है वो सेम ही होता है, ठीक है। एक दूसरे के आमने सामने हो तब तो ठीक है बारिश हो जाएगी, सेम होने की वजह से ये क्या है आगे निकल जाती हैं और इस तरफ बारिश नहीं हो पाती, इसीलिए राजस्थान जो है ये सूखा रह जाता है, ठीक है। तो ये हमने रेनफॉल का देख लिया किस तरीके से है। अब यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा जो बहुत डार्क कलर से यहाँ शो हो रहा है वो क्या है, अबव 400 वाली रेनफॉल को दिखा रहा है। जैसे इधर वेस्टर्न घाट की तरफ हम देख सकते हैं और इधर ईस्ट की तरफ हम देख सकते हैं जहाँ पर वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा रेनफॉल होती है। तो ये जो बिल्कुल डार्क कलर से शो हो रहा है वो क्या है, अबव 400 सेंटीमीटर जहाँ पर एनुअल रेनफॉल होती है उस एरिया को शो कर रहा है। उसके बाद हमें पर्पल सा कलर दिख रहा है, वेस्टर्न घाट यहाँ पर आ रहा है और इधर आपका सिक्किम है और आसाम है, इस तरफ की रेनफॉल को ये शो कर रहा है। क्लियर। फिर ये hundred centi hundred to two hundred वाला, ठीक है, हंड्रेड टू टू हंड्रेड वाला जो है ये आपका मध्य प्रदेश है, यूपी है, बिहार है और इधर छत्तीसगढ़ है, कुछ उत्तराखंड का पोर्शन है, ठीक है, इन जगहों पर ये रेनफॉल होती है। नेक्स्ट उससे और लाइट हो जा रहा है, ठीक है, सिक्सटी टू हंड्रेड किलोमीटर वो आपको शो हो रहा है, और ज़्यादा लाइट हो जा रहा है, ठीक है, तो ये आपका कुछ और एरिया जो है वहाँ पर रेनफॉल जो है उसको शो कर रहा है, ठीक है। तो जितना जैसे जैसे लाइट देखिए होता गया है वैसे वैसे क्या है उस उस एरिया को इसने शो किया है कि वहाँ पर रेनफॉल जो है वो और कम होती जा रही। तो कहाँ पर किस तरीके से रेनफॉल हो रही है वो हमने देखा, कैसे वो वेरी कर रही है वो हमने देखा। तो मैक्सिमम हमारे यहाँ रेनफॉल जो होती है, जो हमारा मानसूनी सीजन होता है जून जुलाई अगस्त, उस समय में ही ज़्यादा होती है। क्लियर। अब इसके बाद नेक्स्ट हमने ये भी देखा ईस्टर्न और वेस्टर्न कोस्ट, इनमें भी क्या है अंतर है। वेस्टर्न कोस्ट जहाँ पर क्या है काफ़ी सारी बारिश होती है, वहीं ईस्टर्न कोस्ट जो है वो बिल्कुल सूखे रह जाते हैं क्योंकि ये आगे बढ़ जाती हैं और इस तरफ बारिश नहीं कराती हैं, ठीक है। To coast of the Indian peninsula are just in the reverse position, ऐसा हमने देखा, ठीक है, with regard to monsoon winds, उन्हीं की वजह से ऐसा होता है, ठीक। Himalayan region and South Indian, South India due to winters. अब विंटर्स में देखें हम हिमालयन रीजन और साउथ इंडिया को, तो हिमालयन रीजन विंटर्स में क्या है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ रही होती है। वहीं पर साउथ इंडिया की तरफ हम देखें तो वहाँ पर न तो बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और ना ही बहुत ज़्यादा वहाँ पर ठंडी पड़ती है थ्रू आउट द ईयर. वहाँ का टेम्परेचर जो है बहुत कम ही वेरी करता है।
अच्छा, और इसका भी रीज़न कि बहुत ज़्यादा वेरी करता है, क्या रीज़न है? इधर हमने देखा हिमालय है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या है बहुत ज़्यादा ठंडा रहता है। वहीं पर इधर की तरफ क्या है, ये पेनिनसुला है, इधर क्या है, इसके तीनों तरफ हमें क्या दिख रहा है, वाटर बॉडीज़ हैं, जिसकी वजह से ये एरिया जो है न तो बहुत ज़्यादा गर्म होता है और न न ही बहुत ज़्यादा ठंडा होता है। चलिए बात करते हैं वो फैक्टर्स जो कि टेम्परेचर को अफेक्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले बात करेंगे हम लोग लोकेशन की, क्योंकि कई सारे फैक्टर्स हैं जो कि टेम्परेचर को अफेक्ट करते हैं। लोकेशन, लोकेशन में अगर देखा जाए तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, tropic of tropic of cancer जो है वो क्या करती है, इंडिया को दो बराबर भागों में बांटती है। एक तो आता है इधर आपका सब ट्रॉपिकल नॉर्थ और नीचे की तरफ यानी साउथ वाले पोर्शन में आता है आपका ट्रॉपिकल साउथ, ठीक है। तो इन दो पार्ट्स में इंडिया को ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो डिवाइड करती है, जिसमें नॉर्थ वाला पार्ट अगर हम देखें तो ये क्या है, ये पूरा माउंटेन से घिरा हुआ है, ठीक है, हिमालयन माउंटेन से घिरा हुआ है, जिसकी वजह से क्या है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है इसके नॉर्थ में अगर हम देखें तो इधर का क्लाइमेट जो है वो हमें कैसा फील होता है, कॉन्टिनेंटल टाइप क्लाइमेट, यानी कि ऐसा जहाँ पर सर्दियों में ज़्यादा ठंड पड़ती है, वहीं गर्मियों में ज़्यादा गर्मी होती है। अब इसके बाद हम बात करते हैं साउथ की तरफ, ठीक है, ट्रॉपिकल साउथ में आते हैं तो ये क्या है, एक पेनिनसुला है, जिसकी वजह से क्या है यहाँ का टेम्परेचर जो है, क्योंकि ये तीनों तरफ से वाटर बॉडी से घिरा हुआ है, जिसकी वजह से इधर का टेम्परेचर जो है या कह सकते हैं इधर का क्लाइमेट जो है वो ट्रॉपिकल क्लाइमेट फील होता है, या टेम्परेचर ऐसा रहता है, न बहुत ज़्यादा ठंडा रहेगा न बहुत ज़्यादा गर्म रहेगा, ठीक है, इसको क्या कहेंगे, मॉडरेट टेम्परेचर। और साथ ही साथ साथ जो इसके कोस्टल एरियाज हैं वो कहलाते हैं इक्वेबल क्लाइमेट, ओके। अब यहाँ पर जैसे जैसे हम नॉर्थ से साउथ की तरफ आते हैं, ठीक है, नॉर्थ से साउथ की तरफ जैसे जैसे हम आते हैं वैसे वैसे टेम्परेचर जो है वो क्या होता है, वो इंक्रीज होता जाता है, यानी कि बढ़ता जाता है। क्यों? क्योंकि जो हमारा साउथ वाला पार्ट है अगर हम इसको देखें तो ये जो हमारी इक्वेटर है उसके करीब पड़ता है, ठीक है, तो इस वजह से यहाँ का हम देखेंगे क्लाइमेट कैसा होता है, न तो ज़्यादा गर्म न ज़्यादा ठंडा, इक्वेबल, इक्वेबल उसी को मॉडरेट जो है वो भी हम समझ सकते हैं। वहीं पर नॉर्थ की तरफ देखें कॉन्टिनेंटल टाइप क्लाइमेट होता है, जो कि सर्दियों में ज़्यादा ठंड और गर्मियों में ज़्यादा गर्मी वाला होता है। चलिए बात करते हैं Influence of the Himalayas. तो हिमालयाज़ के इन्फ्लुएंस की हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। देखिए क्या है कि हिमालयाज़ का इन्फ्लुएंस जो है वो हमारे टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है। कैसे करता है उसको हम देखेंगे। अब ये क्या है, इधर हिमालयन माउंटेन रेंज जो है वो गई हुई है, ठीक है, जिसकी वजह से, सॉरी ऐसे, ठीक है, रेंज जो है, तो यहाँ से क्या हिमालयन माउंटेन रेंज जो है वो गई हुई है, जिसकी वजह से क्या होता है, साइबेरिया से आने वाली जो ठंडी हवाएँ हैं उनको ये भारत में आने नहीं देता है, ठीक है। तो हिमालयन माउंटेन जो है साइबेरिया से आने वाली ठंडी हवाओं को अंदर आने नहीं देता है, उनको रोक देता है, जिसकी वजह से क्या है हमारे यहाँ का टेम्परेचर जो है वो बैलेंस्ड रहता है। अगर ये ना होता ये माउंटेन तो फिर क्या होता, हमारा जो इंडिया है वो एक कोल्ड डेजर्ट होता, ठीक है, इतनी ज़्यादा ठंड होती यहाँ पर। वहीं पर ये हिमालयन रेंज जो है वो और भी किस तरीके से टेम्परेचर जो हमारा है उसको अफेक्ट करती है। एक तरफ क्या किया इन्होंने, बैलेंस किया टेम्परेचर को, इस इनको रोक कर। दूसरी तरफ क्या है, हमारे यहाँ मैक्सिमम जो रेनफॉल होती है, मैक्सिमम रेनफॉल जो होती है वो किसकी वजह से होती है, साउथ वेस्ट मानसून जो है इनकी वजह से होती है। तो साउथ वेस्ट मानसूनी विंड्स जो है जब ये आगे बढ़ती हैं तो ये हिमालयन माउंटेन रेंज जो है इससे ये टकराती हैं। जब ये टकराती हैं उसी की वजह से क्या होता है, ये जो हमारा गैंगेटिक प्लेन वाला एरिया है इस तरफ क्या है, रेनफॉल होती है। अगर ये नहीं होती, ठीक है, मतलब ये माउंटेन रेंज जो है अगर नहीं होती तो क्या होता, ये जो विंड्स हैं ये आगे की तरफ निकल जाती हैं, है ना, ये विंड्स आगे की तरफ निकल जाती है, तो जो हमें रेनफॉल मिलती है जो कि हमारे लिए बहुत ज़रूरी है हमारे एग्रीकल्चर के लिए, साथ ही साथ हमारे टेम्परेचर के लिए, तो हमारा टेम्परेचर जो है फिर वो भी यहाँ पर ज़्यादा होता, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, ये विंड्स जब यहाँ पर क्या है बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही होती है उसी समय क्या है हमारे यहाँ जब बारिश होती है तो हमें बड़ी ही राहत मिलती है और जो कि हमारी जो क्रॉप होती है उनके लिए भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है। तो वो सीजनल रेनफॉल जो हमें मिलती है तब वो हमें ना मिल पाती या बहुत ही कम क्वांटिटी में मिलती। तो इस तरीके से ये हमारे टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। नेक्स्ट है Altitude. Altitude जो है ये इसका भी इफेक्ट जो है वो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पर पड़ता है। कैसे, जैसे जैसे क्या है हम ऊपर बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे टेम्परेचर हमारा जो है वो डाउन होता जाता है, ठीक है। जैसे जैसे ऊपर जाते हैं वैसे वैसे टेम्परेचर डाउन होता है। जैसे कि आपने देखा अभी आप प्लेन्स की तरफ देखिए, ठीक है, गैंगेटिक प्लेन है, इधर का टेम्परेचर जो है वो कैसा रहता है, और जब आप हिमाचल चलिए, कश्मीर चलिए, जब इन इस तरफ चलते हैं तो बहुत ज़्यादा क्या है, बहुत ज़्यादा ठंडा रहता है, है ना। तो जैसे जैसे क्या है ऊपर जा रहे हैं हर 166 मीटर, ठीक है, हर 166 मीटर जो है चलते जाएंगे और उस पर क्या है 1 डिग्री टेम्परेचर जो है वो डाउन होता जाता है, ठीक है, यानी ठंड जो है वो बढ़ती जाएगी। जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे 166 मीटर हम ऊपर गए, 1 डिग्री टेम्परेचर में अंतर आया, फिर 166 गए, 1 डिग्री का अंतर आया, ठीक है, ये अप्रॉक्स होता है, ठीक। Temperature decrease with increase altitude at the rate of 1 degree for every 166 metre. चलिए बात करते हैं डिस्टेंस फ्रॉम द सी। तो सी से डिस्टेंस ये हमारे टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। कैसे, इसको हमने पहले भी डिस्कस किया था कि अगर हम देखें तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्या करती है, हमारे देश को दो बराबर भागों में बांटती है, जहां पर नॉर्थ वाला पार्ट जो होता है, ठीक है, नॉर्थ वाला पार्ट जो है यहाँ पर कॉन्टिनेंटल टाइप क्लाइमेट फील होता है। क्यों? क्योंकि ये समर में बहुत ज़्यादा हॉट होते हैं और विंटर्स में बहुत ज़्यादा गर्म, विंटर्स में बहुत ज़्यादा कोल्ड होते हैं और इसीलिए इनको कॉन्टिनेंटल टाइप क्लाइमेट कहा जाता है। वहीं पर हम साउथ की तरफ आते हैं। साउथ की तरफ हम देखेंगे कि यहाँ पर मैरीटाइम क्लाइमेट पाया जाता है या फिर हम कह सकते हैं इक्वेबल क्लाइमेट यहाँ पर पाया जाता है। इक्वेबल क्लाइमेट क्यों पाया जाता है? क्योंकि इसके तीनों तरफ क्या है, वाटर बॉडीज़ हैं। वाटर बॉडीज़ होने का फ़ायदा इसको कैसे मिलता है या फिर कह सकते हैं वाटर बॉडी का इफेक्ट इस पर कैसे पड़ता है, क्योंकि देखिए ये सन है, ठीक है, सनरेज।
सनरेज जो है जब वो आती हैं, अगर मान लीजिए लैंड है तो लैंड की केवल लैंड जो ऊपरी लेयर है और उससे बस कुछ हल्की गहराई तक ही ये क्या करेंगी, उसको हीट करती है, इसलिए लैंड जल्दी गर्म होगी, जल्दी ठंडी हो जाती है, जो कि हमें यहाँ देखने को मिलता है। अब क्या होता है कि जब हम इधर की तरफ देखते हैं, साउथ की तरफ देखते हैं, तो यहाँ पर समुद्र है, ठीक है, इधर समुद्र है। जब ये समुद्र है तो जब भी क्या है, सनरेज जब इस पर किसी वाटर बॉडीज़ पर पड़ती है तो यहाँ पर चाहे सी है चाहे ओशन है, जो भी कह लीजिए, तो यहाँ पर ये बहुत गहराई तक गर्म करेंगी। जब ये बहुत गहराई तक गर्म करेंगी तो इसमें समय लगेगा, तो ये बहुत जल्दी गर्म नहीं होते, और यही चीज़ ठंडे होने में भी लगेगी कि इसको ठंडा होने में भी समय ज़्यादा लगेगा, क्योंकि ज़्यादा गहराई तक हीट इसमें गई है और वो बराबर से ही क्या होगा, ठंडा होगा। ऐसा नहीं ऊपरी लेयर जो है वो जल्दी ठंडी हो जाए और अंदर वो गर्म ही रह जाए, तो बराबर से ये क्या है, गर्म और ठंडा होगा। जैसे कि अगर आप एक पैन लीजिए, जो भी उसका सरफेस है, आपने उसमें थोड़ा सा पानी रखा और आपने उसको गर्म किया, अब क्या होगा, वो बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा। उसकी अपेक्षा सेम पैन सेम सरफेस पानी ज़्यादा भर दीजिए, वो ज़्यादा देर में गर्म होगा, है, है ना। अब जब ठंडा करने की बारी आएगी तब भी क्या है, जो कम वाला है वो जल्दी ठंडा हो जाएगा, जबकि सरफेस वही है, और जो ज़्यादा वाला है वो देर से गर्म होगा, वो धीरे धीरे क्यों, सॉरी, देर से ठंडा होगा, वो धीरे धीरे ठंडा हो रहा है। वही, वही चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है। ओके, तो चूंकि यहाँ पर क्या है, समुद्र बहुत जल्दी गर्म ठंडे नहीं होते हैं, उसी का असर यहाँ पड़ता है, इसलिए यहाँ पर इक्वेबल क्लाइमेट पाया जाता है। Okay, the places situated in the interior have extreme continental type of climate, जो समुद्र से इंटीरियर में पड़ते हैं। ओके, और जो क्या है इसके पास है वो इक्वेबल क्लाइमेट फील करते हैं। चलिए बात करते हैं western disturbance and tropical cyclones. तो सबसे पहले यहाँ पर हम वेस्टर्न डिस्टर्बेंस समझेंगे, फिर उसके बाद ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की तरफ आएंगे। देखिए वेस्टर्न डिस्टर्बेंस क्या है, जैसा नाम से समझ में आ रहा है वेस्टर्न, ठीक है, वेस्टर्न की तरफ से, वेस्ट की तरफ से ये आएंगे। चलिए आइए समझते हैं वेस्टर्न डिस्टर्बेंस क्या है। तो क्या होता है कि यूरोप जो कि क्या है बहुत ठंडा है, दिसंबर में और ज़्यादा ठंडा हो जाएगा, वैसे भी पोलर रीजन की तरफ ये है। दूसरा क्या है कि दिसंबर के टाइम में जो हमारा सन है, ठीक है, इसके पहले हमने देखा जून में, जून में क्या होता है, जून तक, जून में क्या होगा कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है इस पर सूर्य की किरणें जो हैं बिल्कुल सी-, बिल्कुल ही सीधी पड़ती हैं, और इसके बाद हम देखते हैं धीरे धीरे वो शिफ्ट होती हैं, जो कि आ जाती हैं कहाँ पर, जो कि आ जाएंगी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन की तरफ। जब ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन की तरफ आ जाएंगी तो इधर का रीजन जो है वहाँ पर क्या है और ज़्यादा ठंडा होगा, ठीक है। तो इधर यूरोप जो है वो बहुत ज़्यादा ठंडा है। अब यहाँ पर क्या है अफ्रीका, अफ्रीका जो है ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन की तरफ आ रहा है, जिसकी वजह से क्या है अफ्रीका की तरफ गर्म होगा। अब जब ये गर्म है इसका मतलब यहाँ पर क्या बनेगा, इसका मतलब यहाँ पर बनेगा लो प्रेशर।
और ये ठंडा है इसलिए यहाँ पर क्या बनेगा, हाई प्रेशर बनेगा, है ना। लो प्रेशर जहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा है, जहाँ गर्म है यानी टेम्परेचर ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है, इसका मतलब कि टेम्परेचर ज़्यादा है तो वहाँ की हवाएं जो हैं वो क्या होंगी, वो राइज होंगी। जब वो राइज होगी, प्रेशर का मतलब होता है दबाव, ठीक है, तो जब वो राइज होंगी तो दबाव क्या होगा, अपने आप कम हो जाएगा। इस वजह से क्या है, जहाँ पर प्रेशर हाई होगा वहाँ पर, सॉरी, जहाँ पर टेम्परेचर हाई होगा वहाँ पर प्रेशर लो होगा, क्योंकि वो वेट जो उसको मिल रहा था वो कम हो रहा है, एक तरीके से ऐसे हम समझ सकते हैं, है ना। तो इसलिए यहाँ पर लो प्रेशर बनने लगा। अब क्या है, हवाएं high pressure to low pressure चलती हैं, जिसकी वजह से क्या है, ये दोनों जब आपस में यहाँ पर मिलती हैं और उससे क्या होता है, यहाँ पर साइक्लोन टाइप कंडीशन बनती है। यहीं से jet stream ऊपर की तरफ होती है। अब यहाँ से क्या है, ये हवाएं आगे चलती हैं, ठीक है, ये हवाएं जो हैं वो आगे चलेंगी और इधर ब्लैक सी, उसके बाद कैस्पियन सी, इनसे ये क्या करेंगी, मॉइस्चर लेते हुए आगे बढ़ेंगी, इराक, अफगानिस्तान और पाकिस्तान को क्रॉस करते हुए इंडिया, नॉर्थ वेस्ट से ये इंडिया की तरफ एंटर करेंगी। जब ये इंडिया की तरफ एंटर करेंगी तब हम देखते हैं इसी वजह से क्या है, ड्यूरिंग विंटर्स, ये ड्यूरिंग विंटर्स की हम लोग बात कर रहे हैं, तो ड्यूरिंग विंटर्स इसीलिए क्या होता है कि जो हमारा पंजाब है, हरियाणा है, इन जगहों पर बारिश होती है और जो हिमालय बेल्ट है वहाँ पर इसी समय स्नोफॉल होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ का टेम्परेचर वैसे ही कम होता है। जब ये विंड्स जो है वो अपने साथ मॉइस्चर लाती हैं बहुत सारा, ठीक है, यहाँ से मॉइस्चर पहले ही लेके आ रही थी, ये ठंडी हवाएं थी, फिर उसके बाद यहाँ पर ब्लैक सी, कैस्पियन सी, इनसे ये मॉइस्चर जो है वो लाती गई और उसके बाद यहाँ पर आकर हमारे यहाँ बारिश करती हैं। और जब ये हिमालय की तरफ चलती हैं जहाँ और ज़्यादा ठंडा रहता है, वहाँ पर ये स्नोफॉल करती हैं, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं, during winter there is an inflow of low pressure depression, ठीक है। तो ड्यूरिंग विंटर क्या होता है, नॉर्थ वेस्ट की तरफ लो प्रेशर डिप्रेशन इनफ्लो होता है, जिसका रीजन वेस्टर्ली डिस्टर्बेंस है, जो कि ओरिजिनेट भारत में नहीं होता है। ओरिजिनेट कहाँ से हो रहा है, मेडिटेरेनियन सी, जो कि यानी कि भूमध्य सागर, यहाँ से ये क्या होता है, ओरिजिनेट होता है, ठीक है, ओरिजिनेट इन मेडिटेरेनियन सी। अब यहाँ से क्या है, the intensify over north west India and move eastward, ठीक है। तो ईस्टवर्ड, ईस्टवर्ड की तरफ ये क्या है, मूव होता है और नॉर्थ वेस्ट इंडिया में ये प्रवेश करता है ड्यूरिंग the summer. तो ये आपका, आपने समझ लिया इसको वेस्टर्न डिस्टर्बेंस क्या है, ओके, क्लियर हो गया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस क्या है। इसकी वजह से क्या है, भारत में बारिश होती है, जो कि अगर देखा जाए तो हमारी जो रबी क्रॉप होती है उसके लिए ये फायदेमंद होती है। क्लियर है। नेक्स्ट हम आते हैं ट्रॉपिकल Cyclones. अब ये Cyclones कैसे बनते हैं, अब यहाँ भी हमने समझा Cyclones गर्म और ठंडी हवाओं के मिलने से होते हैं, गर्म और ठंडी हवाओं के मिलने से बनते हैं। अब during the summer, during the summer क्या होगा, हम देखेंगे whole of the east coast of India comes under the influence of tropical depression, ठीक है। तो पूरा जो हमारा ईस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया है, ये क्या होगा, ये इसकी चपेट में आते हैं। कैसे आता है वो हम यहाँ पर देखेंगे। देखिए क्या होता है कि हम लोगों ने बोला ठंडी और गर्म हवाओं के मिलने से, तो इस समय में ड्यूरिंग समर जब हमने अभी देखा कि सनरेज जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर पड़ती हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो कि इंडिया से होकर गुजरती है, जिसकी वजह से क्या होता है यहाँ का टेम्परेचर जो है वो हाई है। टेम्परेचर यहाँ पर हाई होगा तो ये बे ऑफ बंगाल, यहाँ पर पानी जो है वो बहुत ज़्यादा क्या होगा, गर्म होगा। क्लियर? कुछ ऐसी जगह होगी यहाँ पर, कुछ ऐसे पॉइंट जहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा गर्म होगा, ठीक है। और उससे क्या होगा, वहाँ पर लो प्रेशर बना और उसके आसपास का एरिया, अच्छा यहाँ पर पेन नहीं चलेगी जूम करने पे, तो यहाँ पर मान लीजिए लो प्रेशर बना बहुत ज़्यादा गर्म होने पे और उसके आसपास का एरिया जो है उसकी अपेक्षा वो ठंडा है, इसलिए हाई प्रेशर। तो ये दोनों जब मीट करते हैं तो यहाँ पर साइक्लोन्स जो है वो उठते हैं। अब ये आपको ध्यान रखना है कि जो, एक मिनट, अब यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि इस बेल्ट में जो साइक्लोन्स बनेंगे उन्हें हम क्या कहते हैं, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स। ट्रॉपिकल साइक्लोन्स यहाँ पर बनते हैं, क्लियर, जो कि किस में बनते हैं, जो कि वाटर बॉडी जैसे सी है, ओशन है, इसमें ये बनते हैं। क्लियर है। अब जैसे इसको हम देख लेते हैं, ये हमारी अर्थ हो गई, जो कि ये क्या हो गया, ये आपका इक्वेटर है, ओके। इधर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इधर क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ठीक है। अब क्या होगा कि यहाँ पर हम देख रहे हैं, जैसा कि हमने यहाँ पर कहा कि यहाँ पर गर्म और ठंडी हवाएं जो है वो मीट हो करती हैं, जिसकी वजह से क्या है साइक्लोन बन रहे हैं। और यहाँ पर कौन सा पाया जाएगा, ये जो यहाँ पर साइक्लोन बन रहे हैं ये कौन से होंगे, ये समुद्र में बनने वाले हैं, वाटर बॉडीज़ में बनने वाले हैं। तो ये जो आपका रीजन है, जैसे ये इक्वेटर है, इक्वेटर से 5 डिग्री नॉर्थ 5 डिग्री साउथ अगर हम देखें तो यहाँ पर डोलड्रम वाली कंडीशन होती है, मतलब इसको डोलड्रम कहते हैं क्योंकि यहाँ पर कुछ भी ऐसी हलचल नहीं होती, ये शांत वाला माहौल है। वहीं पर ये वाला जो रीजन है यहाँ पर साइक्लोन आते हैं, इधर हम देखेंगे इधर भी साइक्लोन आते हैं, जिनको हम ट्रॉपिकल साइक्लोन कहते हैं। और ये कहाँ पर बनते हैं, ये वाटर बॉडीज़ में बनते हैं। अब इससे ऊपर अगर हम जाएंगे और ऊपर नॉर्थ या और नीचे साउथ की तरफ अगर हम आएंगे तो इस जोन में, ठीक है, इस जोन में जो साइक्लोन बनेंगे वो कौन से कहलाएंगे, ये साइक्लोन कहलाएंगे टेम्परेट साइक्लोन, जो कि किस में बनते हैं, जो कि लैंडफॉर्म जो है इस पर बनेंगे, ठीक है, क्लियर। तो ये वाला जो जोन हमारा है, हमने जिसको देखा ये वाला, इसी में क्या है, इंडिया आएगा। यहाँ पर जो बनेंगे साइक्लोन, ये कौन से बनेंगे, ट्रॉपिकल साइक्लोन, ठीक है। तो अब यहाँ पर हाई प्रेशर लो प्रेशर इसके मिलने से ये जो बे ऑफ बंगाल है यहाँ पर साइक्लोन उठते हैं। जब ये साइक्लोन उठते हैं, जैसा हमने बोला कि ये किस पर बनेंगे, ये वाटर बॉडीज़ में ही बनेंगे, इस वजह से ये साइक्लोन जब उठते हैं तो आसपास का जो एरिया है, ईस्ट कोस्ट वाला एरिया, जैसे मान लीजिए उड़ीसा है, तो यहाँ तक ये साइक्लोन्स जो है, उड़ीसा हो गया, बंगाल हो गया, यहाँ तक ये साइक्लोन आते हैं, सौ, दो, डेढ़ सौ, दो सौ इतने किलोमीटर तक ही ये अंदर आते हैं। उसके बाद ये क्या है, धीरे धीरे ख़त्म, जब पानी में बहुत तेज़ है, धीरे धीरे जैसे आगे बढ़ते हैं वैसे स्लो पड़ जाते हैं और उसके बाद हंड्रेड टू हंड्रेड किलोमीटर मीटर तक ही अंदर आते हैं और उसके बाद ये ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन हाँ, उतने में ही ये जो कोस्टल रीजन्स हमारे हैं उसमें ये भयंकर तबाही मचा देते हैं। क्लियर है? तो ये हमने यहाँ पर समझा ड्यूरिंग द समर क्या है ट्रॉपिकल साइक्लोन्स इनके बारे में और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस इनके बारे में। चलिए बात करते हैं द अपर एयर करंट्स और जेट स्ट्रीम। तो अपर एयर करंट या जेट स्ट्रीम दोनों नाम से हम इसको जान सकते हैं। तो इसके बारे में हम जानेंगे कि हमारा जो टेम्परेचर है उसको ये किस तरीके से इन्फ्लुएंस करती है या किस तरीके से उसको प्रभावित करती हैं। ठीक है, द अपर एयर करंट्स और jet stream in the upper layer of the atmosphere could determine the onset the departure of the monsoon. ठीक है, तो अब इनको हम जानेंगे। देखिए ये जो जेट स्ट्रीम है वो बहुत तेज चलने वाली विंड्स होती हैं। जेट स्ट्रीम बहुत ही तेज चलने वाली विंड्स होती हैं, जो कि अगर क्या है समर्स में हम देखें, ठीक है, समर्स में ये कहाँ पर चलती हैं, तो ये हमारा हिमालय है, हिमालय के नॉर्थ की तरफ ये समर में चलती हैं, जिसका कि हमको फ़ायदा मिलता है क्योंकि जब हमारा इस समय हमारे हमें सबसे ज़्यादा जो रेनफॉल मिलती है कब मिलती है, जो मानसूनी, जो साउथ वेस्ट मानसूनी विंड्स आती हैं इन्हीं से। जब ये मानसूनी विंड्स जो है वो आगे आती हैं, जैसे कि हम लोगों ने देखा पहले भी कि हिमालय जो है वो इनको रोक कर रखता है, जिसकी वजह से हमारे यहाँ बारिश होती है, और अगर हिमालय ना होता तो ये विंड्स जो है वो पार कर जाती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये जेट स्ट्रीम जो है वो पाई जाती हैं। अगर ये क्या है गर्मियों में इस साइड पर होती, ठीक है, यानी कि हिमालय के साउथ की तरफ अगर ये होती तो ये अपने साथ उड़ा ले जाती जो हमारी मानसूनी विंड्स हैं, जिनकी वजह से हमारे यहाँ बारिश होती है। लेकिन चूँकि ये उधर पाती हैं, पाई जाती हैं नॉर्थ की तरफ, इस वजह से क्या है हमारी मानसूनी विंड्स जो है वो हमारे यहाँ ही रेनफॉल कराती हैं। ठीक है, हम लोगों ने बोला कि ये मानसून के डिपार्चर, उसके आने और जाने दोनों को ये क्या करती हैं, फिक्स कर सकती हैं। तो इसी वजह से यही क्या है, यही विंटर्स में क्या होता है, विंटर्स में इनको देखें तो हिमालय के नॉर्थ की, सॉरी हिमालय के साउथ की तरफ ये पाई जाती हैं, मतलब इस साइड में ये चलेंगी विंटर्स में। ठीक है, जब ये विंड्स चलती हैं ऐसा नहीं है बिल्कुल सीधी चलती हैं, ये मेंडर्स बनाते हुए चलती हैं, जैसा कि मेंडर हमने इसके पहले समझा है कब, जो रिवर्स मेंडर्स बनाती हैं, है ना, उसी तरीके से ये विंड्स जो हैं ये भी मेंडर्स बनाते हुए चलती हैं। ये विंड्स जो होती हैं बहुत ही तेज फ्लो करती हैं, पहली चीज़। दूसरा क्या है कि हाँ, ये विंड जो है वो बहुत तेज़ चलती हैं, जिसकी वजह से क्या है जो हमारे जेट्स चलते हैं उनके चलने में ये सहायक होती हैं, जेट्स के चलने में ये सहायक होती हैं, इसीलिए इनको जेट स्ट्रीम कहते हैं। अब यहाँ पर जान लेते हैं ये जेट स्ट्रीम कहाँ पर पाई जाती हैं। तो जेट स्ट्रीम जो है हमारे एटमॉस्फेयर की अपर लेयर जो है वहाँ पर पाई जाती है। इसका मतलब कि हमारा जो एटमॉस्फेयर है उसमें आपने देखा होगा कि ये हमारे लैंड हो गई, लैंड से क्या है ये ट्रोपोस्फियर, ठीक है, ट्रोपोस्फियर और स्ट्रेटोस्फियर, इन दोनों के बीच में ये ट्रोपोपॉज वाला जो एरिया हमारा एरिया पड़ता है, तो यहाँ पर, ठीक है, जो कि कितना आएगा आपका एट टू फोर्टीन किलोमीटर, ठीक है, इस वाली रेंज में ये स्ट्रीम्स जो है वो चलती हैं, जो कि जिनकी वजह से क्या है विंटर्स में हमें बारिश मिलती है, ठीक है। अब ये बारिश जो होती है ये भी हमारी रबी क्रॉप जो है उसके लिए यूज़फुल होती है। चलिए बच्चों बात करते हैं Climate of India, जहां पर इंडियन Climate के बारे में हम लोग जिक्र करेंगे। देखिए अगर हम देखें तो Climate में हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी पाई जाती है। वहीं पर अगर हम देखते हैं रिलीफ, उसमें भी बहुत बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। लेकिन यहाँ पर एक वर्ड ऐसा है जो कि है मानसून। मानसून देखें वो सभी जगह एक जैसा, यानी कि हमारे यहाँ मैक्सिमम जो रेनफॉल होती है वो मानसून के द्वारा होती है। तो इसलिए यहाँ समझ में आ रहा है कि मानसून ये वर्ड जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इस वर्ड के बारे में जानते हैं। तो मानसून ये जो वर्ड है ये एक अरेबिक वर्ड है जिसका मतलब होता है सीजन। देखिए क्या था, बहुत साल पहले ये देखा गया कि जो विंड्स चलती हैं अरेबियन सी के ऊपर जो विंड्स चल रही थी, सिक्स मंथ वो दूसरे डायरेक्शन में थी, बाकी सिक्स मंथ वो दूसरे डायरेक्शन में थी। यानी कि ऐसा देखा गया कि सिक्स मंथ तो वो साउथ ईस्ट साउथ वेस्ट से चल रही हैं और बाकी सिक्स मंथ में देखा गया, यहाँ देख लेते हैं, साउथ वेस्ट से चल रही हैं, बाकी सिक्स मंथ में देखा गया कि ये नॉर्थ ईस्ट से चल रही हैं। ये देखा गया कि सीज़न चेंज होने के साथ ही ये विंड्स जो हैं वो चेंज हो रही हैं, इसीलिए इनको कहा गया मानसून विंड्स। ठीक है, सीज़न चेंज होने के साथ ही चेंज हो रही है, six month south west, six month north east, इसीलिए इनको कहा गया मानसून विंड्स। और यहाँ का जो Climate है उसको कहा गया tropical monsoon type climate. Okay, चलिए नेक्स्ट है मानसून विंड्स को अगर हम देखें लार्ज स्केल पर तो इनको हम क्या कह सकते हैं, लैंड एंड सी ब्रीज। क्यों कह सकते हैं? क्योंकि इनके चलने की दिशा में दोनों में हमने देखा कि कभी क्या है ये लैंड की तरफ से चल रही हैं और कभी ये सी की तरफ से चल रही है। High pressure to low pressure चलती है। कभी क्या है लैंड पर हाई प्रेशर दिख रहा है, कहीं पर क्या है जो सी है उस पर हाई प्रेशर दिख रहा है। ठीक है, तो इसी बेस पर ये चीज़ कहा गया लैंड एंड सी ब्रीज। ठीक है, जब ये लैंड की तरफ से आ रही हैं तब इनको लैंड ब्रीज कहा जाता है, जब ये सी की तरफ से आ रही है तब इनको सी ब्रीज कहा जाता है। South west monsoon and north east monsoon, ठीक है, इसी पे साउथ वेस्ट मानसून और नॉर्थ ईस्ट मानसून जो है वो चेंज होते हैं। सिक्स मंथ जब क्या है, जब ये चल रही है सी से लैंड की तरफ तब हम इसे कहते हैं साउथ वेस्ट मानसून, है ना। और जब ये क्या है, जब लैंड से सी की तरफ चल रही हैं, लैंड से सी की तरफ चल रहे हैं, तब हम कहते हैं now north east monsoon. Clear. चलिए बात करते हैं The four seasons. तो हमारे यहाँ सीज़न जो हैं वो फोर सीज़न देखे जाते हैं। अब ये कैसे हैं, क्या है, वो समझेंगे। देखिए इंडिया की अगर हम पोजीशन देखें तो इंडिया क्या है, एक पेनिनसुला है जो कि क्या है, थ्री साइड से वाटर बॉडीज से घिरा हुआ है। ये थ्री साइड से वाटर बॉडीज से इसका घिरा होना ये हमारे मानसून के लिए, मानसूनी विंड्स जो हैं इनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमने देखा कि ये क्या है, साउथ वेस्ट से जब मानसूनी विंड्स जो हैं वो उठी तो अरेबियन सी जो है इससे मॉइस्चर लेते हुए उठी थी, ठीक है, क्योंकि सी था इसी इस वजह से। फिर इसके बाद क्या है, हमने जब रिट्रीटिंग देखा तब भी क्या है, ये बे ऑफ बंगाल की तरफ आती है, इधर से मॉइस्चर जो है वो लेते हुए फिर तमिलनाडु की तरफ रेनफॉल कराती हैं। तो इंडिया की ये जो लोकेशन है पेनिनसुलर वाली या पेनिनसुला वाली जो ये लोकेशन है, थ्री साइड से वाटर बॉडी से ये घिरा हुआ है, वो यहाँ के मानसून के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मानसून के अकॉर्डिंग ही क्या है सीज़न हमें देखने को मिलता है। आइए देखते हैं। तो इस वजह से क्या है, unique climate of India consisting of four season. Four season यहाँ पाए जाते हैं। फर्स्ट ये हम बात करेंगे the hot dry season. Hot dry season जो कि मार्च टू मई चलता है, ठीक है। Hot dry season March to May, जिसमें क्या है बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही होती है। फिर उसके बाद आता है रेनी सीज़न, जैसा कि हम जानते हैं जून में हमारा मानसून जो है वो आ जाता है। तो रेनी सीज़न या फिर मानसून, साउथ वेस्ट मानसून के नाम से भी इसको हम जानते हैं, जो कि जून टू सितंबर तक चलता है। तो अगर आपके से अगर क्वेश्चन ऐसा आता है कि हमारे यहाँ मानसून जो है कब से कब तक माना जाता है, तो उसका आंसर ये है जून टू सितंबर मानसून हमारे यहाँ रहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे the season of the retreating, the season of retreating south west monsoon. अब क्या है साउथ वेस्ट मानसून जो है इसके लौटने का टाइम होता है, इसीलिए इसको रिट्रीटिंग के नाम का नाम जो है वो दिया गया। तो ये आता है अक्टूबर टू नवंबर। तो ये क्या है उसके लौटने का टाइम जो है वो आ रहा होता है। उसके बाद फोर्थ सीज़न जो है वो है द कोल्ड सीज़न और the season of the north east monsoon. जैसा भी हमने देखा नॉर्थ ईस्ट मानसून जो क्या है वो मानसून इवेंट्स आती हैं और बे ऑफ बंगाल से मॉइस्चर लेते हुए और फिर रेनफॉल कराती हैं, है ना। तो ये हमारा इसका टाइम पीरियड हो गया दिसंबर टू फेब्रुअरी। चलिए यहाँ पर फर्स्ट हम सीज़न देखेंगे जो कि है the hot dry season March to May. March to May hot dry season, ये लगभग चलता है कब तक, मार्च से मई तक, टिल कह सकते हैं कि एंड ऑफ मे, ठीक है, एंड ऑफ मे तक ये चलता है। अब यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे temperature condition over the land, ठीक है, जो ये हॉट सीज़न हमारा है इस दौरान over the land temperature condition क्या होगी इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए क्या होता है कि हम चूँकि हमारी अर्थ जो है वो टिल्ट है, तो इस वजह से इस दौरान हम देखते हैं मार्च टू में जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो हमारे एट स्टेट्स जो हैं इनसे होकर गुजरती है, वो क्या करती है, वो हमारे देश को दो बराबर भागों में बांटती है। तो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है इस पर सनरेज जो है वो डायरेक्ट इस दौरान पड़ने लगती है, क्योंकि जैसे आपने समझा कि हमारी अर्थ जो है वो टिल्ट है, इसीलिए ग्लोब जब हम लोग देखते हैं, है ना, ग्लोब अगर आप देखेंगे तो वो ग्लोब हमारा जो होता है वो इस तरीके से नहीं शो करता है, है ना, वो ऐसा होता है, टिल्ट होता है, है ना। तो इसी वजह से, क्योंकि हमारी अर्थ जो है वो बिल्कुल सीधी ना होके टिल्ट है, तो इस दौरान सनरेज जो है वो डायरेक्ट ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर पड़ती है। इस वजह से क्या होगा, ये वाला एरिया जो है यहाँ पर हीट ज़्यादा मिलेगी, हीट ज़्यादा मिलने से होगा क्या होगा, इसका इसके आसपास का जो एरिया है यहाँ पर गर्मी ज़्यादा होगी।
क्लियर है? तो यहाँ पर हम देखें कि जो हमारा मेन लैंड है है ना, इसे नॉर्थ की तरफ हम चलेंगे, मेन लैंड जो हमारी है यहाँ पर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर जो है वो बढ़ जाता है। हीट ज़्यादा मिलने से टेम्परेचर यहाँ काफ़ी बढ़ जाए, क्योंकि गर्मी बहुत है तो टेम्परेचर यहाँ ये वाला पोर्शन जो है यहाँ पर बहुत बढ़ जाता है। अब क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ने से, टेम्परेचर बढ़ने से क्या होगा, प्रेशर लो होगा। ये दोनों क्या है, एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। टेम्परेचर बढ़ा मतलब प्रेशर लो हो जाएगा। इस वजह से ये वाला जो एरिया है यहाँ पर लो प्रेशर बनने लगते हैं, ठीक है, यहाँ पर लो प्रेशर बनने लगते हैं। अच्छा, साउथ वाला पार्ट जो है उसको भी अगर हम देखें तो उसकी बात अगर हम करें, ये क्या है, तीन तरफ से समुद्र से घिरा है, इस वजह से यहाँ पर उसका असर होता है बट उतना ज़्यादा नहीं होता है। नॉर्थ की तरफ हम देखें तो बहुत ज़्यादा असर होता है, क्योंकि ये जो पोर्शन है नॉर्थ वाला वो क्या है, ये काफ़ी ज़्यादा दूर है। और जितना ही हम इंटीरियर जाते हैं उतना ही टेम्परेचर जो है बढ़ता जाता है। अब जैसे अगर हम बात करें राजस्थान का टेम्परेचर इस दौरान बहुत ज़्यादा हो जाता है, 45 टू 50 डिग्री तक। वहीं पर बाकी पार्ट जो इंडिया के हैं वहाँ पर हम देखें तो वो लगभग आता है 40 टू 45 डिग्री तक। ये साउथ वाला पार्ट अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर आता है टेम्परेचर लगभग 38 टू 40 डिग्री। क्लियर है? तो ये वाला पोर्शन जो है यहाँ पर लैंड की क्या पोजीशन हो जाती है कि वो काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाती है मेन लैंड, और प्रेशर जो होता है वो लो बनता है। अच्छा, प्रेशर यहाँ पर लो क्यों हो जाएगा? टेम्परेचर बढ़ने से प्रेशर लो कैसे होता है? टेम्परेचर बढ़ा, टेम्परेचर बढ़ने से हवा जो है वो क्या होने लगती है, ऊपर उठने लगती है, हल्की होने लगेगी, ठीक है, तो वो ऊपर उठने लगती है। प्रेशर मतलब होता है दबाव। जब ये हवा जो है वो अपनी जगह छोड़ रही है, ऊपर उठ रही है, तो इस जगह का प्रेशर क्या होगा, कम हो जाएगा। इसीलिए दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, ठीक है। प्रेशर ज़्यादा है इसका मतलब कि यहाँ पर टेम्परेचर कम होगा। क्लियर है? तो नॉर्थ वाला पार्ट हम देख रहे हैं टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होने लगता है, और ये इधर समुद्र हमको जो दिख रहे हैं, इधर क्या है, इधर की तरफ कंडीशन जो है वो बनने लगती है कैसी, हाई प्रेशर वाली। तभी क्या है, इसी दौरान हमारा मानसून जो है फिर आता है मई, मई के बाद जून में, ठीक है। यहाँ से विंड्स जो है वो क्या करती है, मॉइस्चर लेते हुए और लो प्रेशर की तरफ आती है। क्लियर? चलिए ये देखते हैं। Directly overhead Tropic of Cancer. During summer solstice the sunshine directly overhead Tropic of Cancer which divides India into two halves. Mainland of India experiences intense heat during the month of March to May. ये भी हमने समझा। There is a steady increase in temperature from south to north, ठीक है। तो इस दौरान क्या है, साउथ से नॉर्थ की तरफ हम देखें तो टेम्परेचर जो है वो बढ़ता जाता है, और जितना ही हम अंदर की तरफ देखेंगे, जैसा हमने अभी डिस्कस किया, तो वो काफ़ी ज़्यादा होता है, with the highest in the interior. Clear है? तो टेम्परेचर की कंडीशन इस दौरान हमने समझी। चलिए अब जानते हैं pressure conditions and wind direction. तो जो हमारा hot dry season है, इस दौरान प्रेशर कंडीशन और साथ ही साथ विंड डायरेक्शन जो है ये क्या होगा, इसको हम लोग यहाँ पर समझेंगे। ठीक है, तो देखिए एक तो जो ये वाला टाइम है इस समय में पूरे देश में टेम्परेचर जो है वो काफ़ी ज़्यादा रहता है, मतलब पूरे देश में गर्मी जो है बहुत ज़्यादा रहती है। ठीक है, तो गर्मी बहुत ज़्यादा होने की वजह से या टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा, पूरे देश में लो प्रेशर वाली कंडीशन बनी होती है। क्लियर है, पूरे देश में लो प्रेशर वाली कंडीशन यहाँ पर पाई जाती है। As the whole country simmers in heat, the low pressure conditions over land become more severe. ठीक है, तो ओवर द लैंड, पूरे जो लैंड है, लैंड वहाँ पर क्या है, वहाँ पर लो प्रेशर पाया जाता है क्योंकि बहुत गर्म है। ये सारी चीज़ें पहले भी हम लोग क्लियर कर चुके हैं कि क्यों यहाँ पर लो प्रेशर पाया जाएगा। ठीक है, तो इस समय में क्या है, लो प्रेशर पाया जाता है। अब क्या है कि विंड जो है वो हमेशा कैसे चलती हैं, high pressure to low pressure. ठीक है, विंड्स हमेशा high pressure to low pressure चलती है। The south east trade winds, अब यहाँ पर साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स की बात यहाँ पर की जा रही है, तो थोड़ा हम लोग यहाँ पर देखेंगे। ये हो गई हमारी अर्थ, ये हो गया, हो गया क्या हमारा इक्वेटर। ठीक है, तो मार्च के दौरान जब क्या है सन रे, सनलाइट जो है वो डायरेक्ट कहाँ पर पड़ रही होती है, हमारे इक्वेटर पर पड़ रही है होती है। ठीक है, जीरो डिग्री इक्वेटर पर जब पड़ रही होती है तो इस दौरान क्या है, ट्रेड विंड्स की अगर हम बात करें, ये हो गया आपका tropic of Capricorn, tropic of Cancer. ठीक है, ये हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, और यहाँ पर क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। ठीक है, अब क्या होता है इस दौरान ट्रेड विंड्स जो है वो चलती हैं। ट्रेड विंड्स कैसे चलेंगी, ट्रेड विंड्स की अगर हम बात करें, यहाँ पर ये जो आपका इक्वेटर है यहाँ पर टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा होता है। विंड्स हमेशा high pressure to low pressure चलती हैं। यहाँ का टेम्परेचर हमने जाना कि बहुत ज़्यादा होता है, तो ये ट्रेड विंड्स जो है वो चलती हैं इस तरफ। ठीक है, अब ये विंड्स जो है साउथ से इधर आ रही हैं, नॉर्थ से जो चल रही हैं नॉर्थ ईस्ट वाली वो ऐसे चल रही होती हैं। ठीक है, अब क्या होता है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलती हैं विंड्स। यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म है इक्वेटर पर, जिस वजह से क्या है यहाँ पर लो प्रेशर है। जब ये विंड्स आती हैं तो ये आपस में अगर टकरा जाएंगी या आपस में मिल जाएंगी तो यहाँ पर साइक्लोन वाली कंडीशन हो जाएगी। लेकिन ये जो रीजन है यहाँ पर साइक्लोन जो है वो नहीं पाए जाते। क्यों नहीं पाए जाते, इसीलिए इनको डोलड्रम वाला रीजन कहा जाता है, शांत एरिया कहा जाता है। इसलिए नहीं पाए जाते क्योंकि ये आपस में टकरा नहीं पाती हैं। क्यों नहीं टकरा पाती हैं, क्योंकि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चल रही है, इधर इधर क्या है इसकी अपेक्षा ठंडा है। ठीक है, तो इस वजह से यहाँ पर हाई प्रेशर बन रहा है। जब वही कंडीशन यहाँ पर भी अप्लाई होती है। ठीक है, तो हाई प्रेशर से जब ये लो प्रेशर की तरफ चल रही है, यहाँ पर इतना ज़्यादा ये गर्म होता है ये रीजन, जिसकी वजह से ये आपस में भिड़ नहीं पाती हैं या आपस में टकरा नहीं पाती हैं। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म होने की वजह से ये क्या है, ये जो विंड्स होती हैं ये बहुत ही लाइट हो जाती हैं और वो क्या करती हैं, गर्म होने की वजह से क्या है लो प्रेशर हो जाता है और ये ऐसे टर्न हो जाती हैं। ये भी क्या है, ये भी टर्न हो जाएंगी। क्लियर। तो ये हो गया। अब यहाँ पर क्या है, इसी को, इस रेंज को इसीलिए या इस बेल्ट को इसीलिए कहते हैं I T C Z, ठीक है, इसको I T C Z के नाम से इसीलिए जानते हैं कि यहाँ पर ये क्या है, ये कन्वर्ट हो जाती है, कन्वर्जन बेल्ट इस, इसीलिए इसको कहते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर हम देखते हैं कि जब क्या है समर्स वाला टाइम हमारा आता है, ठीक है, यहाँ पर अभी क्या है सनरेज जो है वो डायरेक्ट यहाँ पर पड़ रही है, धीरे धीरे क्या है वो शिफ्ट होती जाएंगी, क्योंकि हमारी जो अर्थ है वो क्या है वो टिल्ट है और रोटेट हो रही होती है, इस वजह से क्या है धीरे धीरे ये, अ, शिफ्ट होती जाती हैं। और एक टाइम आता है जब जून में हम देखते हैं कि डायरेक्ट क्या है, डायरेक्ट ये सनरेज जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर पड़ती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो हमारे देश से होकर गुजरती है, ठीक है। तो ऐसा नहीं होता कि यहाँ से यहाँ तक में, ठीक है, कि मार्च में यहाँ पड़ रही है और डायरेक्ट जून में यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। सनरेज जो डायरेक्ट यहाँ पड़ रही है आपके इक्वेटर पर, वो डायरेक्ट ही जून में क्या है वहाँ पर, अ, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर वो शिफ्ट हो जाएंगी, ऐसा नहीं है, है ना, धीरे धीरे जाएगा, ओके। तो ऐसे में क्या है कि ये जो I T C Z है ये भी क्या होगा, ये भी शिफ्ट होता जाएगा, I T C Z भी शिफ्ट होता जाएगा। और जब यहाँ वाली कंडीशन पर ये आता है, ये आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, तो देखिए, अ, I T C Z जो है वो शिफ्ट होता जाता है और जो ज़्यादा गर्म वाला रीजन होता है वहाँ पर ये बनेगा। तो यहाँ पर जो, अ, हमारा राजस्थान है इस तरफ ये I T C Z जो है वो शिफ्ट हो जाती है, क्योंकि ग-, गर्मियों में क्या है टेम्परेचर हमारी पूरी अर्थ का मतलब, अ, इंडिया में हर जगह पर क्या है बहुत ज़्यादा, हर, अ, लैंड में हर जगह पर बहुत ज़्यादा हो जाता है टेम्परेचर। उसमें भी क्या है, अगर हम राजस्थान की तरफ देखें यहाँ पर और ज़्यादा हो रहता है और जगहों से, तो I T C Z जो है वो यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। जब I T C Z जो है वो इधर शिफ्ट हो जाता है, ठीक है, यहाँ पर एक फोर्स काम करता है कोरियोलिस फोर्स, ठीक है। कोरियोलिस फोर्स के काम करने की वजह से क्या होता है कि एक तरफ तो ये जो है वो शिफ्ट हो रही है, जब ये शिफ्ट होती हैं तो अब यहाँ पर हम देखेंगे कि जो नौ इधर नॉर्थ ईस्ट से आ रही है, ठीक है, वो तो अपने ही डायरेक्शन में चलेंगी, नॉर्थ ईस्ट से आने वाली जो विंड्स हैं वो अपने ही डायरेक्शन में चलेंगी, लेकिन जो इधर साउथ ईस्ट से आ रही हैं ये क्या है, कोरियोलिस फोर्स की वजह से ये टर्न हो जाएंगी, ठीक है। तो ये किधर आ रही हैं, साउथ ईस्ट, ठीक है, साउथ ईस्ट वाले डायरेक्शन में आ रही ना, यही साउथ ईस्ट से आती हुई विंड्स जो है वो हमारे ये अरेबियन सी की तरफ आएंगी। और यहाँ से जो यहाँ हम देख रहे हैं कि पूरी हमारी जो लैंड एरिया है वहाँ पर क्या है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। टेम्परेचर ज़्यादा होने से क्या है, यहाँ पर लो प्रेशर बन रहा है, high pressure to low pressure winds चलती हैं। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सी है जिसकी वजह से यहाँ पर हाई प्रेशर होगा और यहाँ से क्या है, स-, अ, जो मानसूनी विंड्स हमारी होती हैं, साउथ वेस्ट मानसूनी विंड्स होती हैं, वही हमारे यहाँ रेनफॉल लाती हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें तो पहले भी क्लियर हो चुकी हैं। अब क्या होता है कि ये जो ट्रेड विंड्स हैं ये अब टर्न हो जाती है, इनका डायरेक्शन जो है वो चेंज हो जाता है और वही ये इधर मान लीजिए आपका इक्वेटर था, इधर से ये टर्न हो जाती हैं। अब ये जो हम, अ, हाई प्रेशर वाली साउथ वेस्ट मानसूनी विंड्स इधर आ रही हैं उनके साथ ही मिलके मानसून में और ज़्यादा हेल्प करती हैं। क्लियर? तो the south east trade winds which blow from, from south east, ठीक है, जैसा हमने देखा, to south west in southern India. हाँ, तो ये ट्रेड विंड्स जो है, जैसा हमने देखा कि south, uh, south east trade winds जो है वो हमारा साउथ वेस्ट मानसूनी विंड्स जो है इनके साथ मिलती हैं और हमारे यहाँ रेनफॉल कराने में हेल्प करती हैं। अब ये साउथ वेस्ट मानसून की बात हम लोग करेंगे। मानसूनी विंड्स जो है ये यहाँ से दो पार्ट में बट जाती हैं, क्योंकि हमारा जो देश का जो शेप है वो यहाँ पर क्या है, ट्रायंगुलर सा है, जिसकी वजह से ये दो ब्रांचेज में चेंज हो जाती हैं। एक आपकी आती है साउथ वेस्ट और दूसरी आती है साउथ ईस्ट। क्लियर? अब ये साउथ ईस्ट वाली जो विंड्स हैं ये कहाँ से आएंगे, इधर श्रीलंका की तरफ से ये टर्न हो जाती हैं, ठीक है। अब यहाँ ब्रांचेस में ये बढ़ गई, एक तो इधर आ रही है जो सबसे पहले हमारा मानसून जो है कहाँ पर आएगा, केरला की तरफ आएगा, फिर आगे महाराष्ट्र वगैरह होते हुए फिर आ, आगे आता है, ठीक है। अब यहाँ पर जब इसकी दूसरी ब्रांच जो बन रही है वो श्रीलंका के नीचे की तरफ से आएगी, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि जिसकी वजह से हम देख रहे हैं ये जो हमारा रीजन है, अ, तमिलनाडु वाला, इस तरफ क्या है, रेनफॉल नहीं हो पाती है। जो साउथ वेस्ट मानसूनी विंड्स जो कि हमारे देश में सबसे ज़्यादा रेनफॉल कराती हैं, और उस समय में ये वाला रीजन जो है वो बिल्कुल ही सूखा रह जाता है, यहाँ पर रेनफॉल नहीं हो पाती है। अब जब ये क्या है, ये आती हैं इधर बे ऑफ बंगाल से और ज़्यादा मॉइस्चर ले लेती हैं, बे ऑफ बंगाल से ये और ज़्यादा मॉइस्चर लेके प्रवेश करती हैं हमारे, अ, प्लेन्स की तरफ, ठीक है। और इस वजह से क्या है, इस तरफ ये फिर आगे रेनफॉल होती है। इसके अलावा ये विंड्स जो है वो आगे भी चलती हैं। अब यहाँ पर क्या है, बांग्लादेश है। बांग्लादेश देखें, यहाँ पर कोई पहाड़ी इलाका नहीं है, जिस वजह से ये, अ, कहीं पर टकराती नहीं है और फिर ये आगे और चलती रहती हैं। और यहाँ पर हमारी गारो खासी जयंती आई, ये पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, इसके पहले भी हमने जिक्र किया था। तो ये जो गारो खासी जयंतिया, ये पहाड़ियाँ हैं, ये माउंटेन रेंज जो है, इससे ये टकराती हैं और इसी वजह से हम देखते हैं मेघालय में, क्योंकि ये अपने साथ बहुत सारा मॉइस्चर इधर पहले से ही लेकर आ रही थी, बे ऑफ बंगाल से और ज़्यादा मा-, मॉइस्चर इन्होंने लिया और कहीं पर भी ये अभी बारिश नहीं की है, तो यहाँ जब पहाड़ियों से टकराती हैं, इस वजह से क्या है, मेघालय जहाँ पर हमने देखा कि, अम, मौसिनराम चेरापूंजी, ये वाला जो रीजन है यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है, ठीक है। तो वो यहाँ पर बारिश करा देती हैं, कुछ जो है वो इधर आती हैं और ये साउथ वेस्ट से आ रही हैं, कुछ जो है इधर आके बारिश कराएंगी। अब ये दोनों जो है वो मीट करती हैं कहाँ पर, छोटा नागपुर प्लेट्यू पर भी वहाँ, अ, और वहाँ पर ये क्या है, वहाँ पर टकराकर और वहाँ बारिश कराती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो हमारे यहाँ, अ, समर में बिल्कुल बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही होती है, उसका इन मानसूनी विंड से क्या होता है, अंत होता है, ठीक है। They blow from south west to north east, ठीक है। ये जैसा अभी हमने समझा कि ये दो ब्रांच में बढ़ गई। Here are hot season in and hot season जो है उसका इन होता है, and south west monsoon sets in the month of June, ठीक है। तो मंथ ऑफ जून में फिर हमारे यहाँ मानसून जो है वो आ जाता है। चलिए बात करते हैं storms during hot weather season. तो हॉट वेदर सीजन के दौरान Storms की बात हम लोग करेंगे। देखिए क्या होता है कि स्टॉर्म्स देखा जाए गर्मियों के सीज़न में आते हैं, इनको अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है, तो इसको हम यहाँ पर जानेंगे जिनको हम लोकल विंड्स के नाम से भी जानते हैं ना। तो आइए देखते हैं। तो ये हो गया ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। हम्म, अब यहाँ पर हम लोग देखें मंथ ऑफ मे में क्या होता है, वार्मेस्ट, वार्मेस्ट एरिया जो है वो डेक्कन से शिफ्ट होता है नॉर्थ वेस्ट की तरफ। अब ये थार डेजर्ट जो कि काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है, दूसरी तरफ क्या है छोटा नागपुर का पठार यानी कि छोटा नागपुर प्लेट्यू, जिस पर कि असर क्या रहता है इस समय भाई ट्रॉपिक ऑफ कैंसर सनरेज जो है इधर की तरफ पड़ रही होती है तो उसका असर है, प्लस यहाँ पर तिब्बत प्लेट्यू जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म रहता है, उसका भी असर रहता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि छोटा नागपुर पठ-, पठार बहुत ज़्यादा ये एरिया जो है बहुत गर्म हो जाता है, थार डेजर्ट जो है बहुत गर्म होता है, जिसकी वजह से थार डेजर्ट और छोटा नागपुर पठार जो है इसके बीच में लो प्रेशर ट्रफ जो है वो बन जाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या है वार्म विंड जो है वो सर्कुलेट होने लगती हैं। Clear? Warmest area shift from Deccan towards northwest India in the month of May. Winds from the region surrounding low trough area are drawn into circulation. तो ये स-, यहाँ पर सर्कुलेशन होती रहती है, जिसकी वजह से thunder like, thunder storm like, condition जो है वो बनती है। और इसकी वजह से क्या है डस्टी विंड्स जो हैं ये चलती हैं, साथ ही साथ जिसको हम लोग आंधी कहते हैं वो चलती हैं, साथ ही साथ क्या है हल्की हल्की फुल्की, अ, जो शावर्स जो हैं वो भी आती हैं, रेनी शावर्स जो हैं वो भी पड़ती हैं। देखा जाए तो ज़्यादातर ये पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश इन रीजन्स में पड़ती हैं। क्लियर? अब आइए इन लोकल विंड्स के बारे में हम जानते हैं, जिनको अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नाम से जानते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे Kali Baisakhi. Kali Baisakhi जो है ये बंगाल में कहा जाता है, जिसका मतलब होता है the calamity of the month of Baisakhi. Baisakhi जो वैशा-, बैशाख का मंथ होता है वो उसी के नाम पर इसका, क्योंकि बैशाख में चलती है इसीलिए उसका, उसके नाम पर इसका नाम रखा गया Kali Baisakhi. ठीक है। दूसरा नॉर्वेस्टर भी इनको कहते हैं। नॉर्वेस्टर्स क्यों कहते हैं? क्योंकि ये नॉर्थ वेस्ट की तरफ से आ रही होती हैं, इसलिए इनको नॉर्वेस्टर्स के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट है लू। लू से मैक्सिमम लोग जो हैं वो परिचित होंगे, क्योंकि बच्चे जो हैं वो लू के, हाँ, लू के लिए अक्सर मम्मा लोग जो हैं वो उनको डांटती हैं कि अभी बाहर मत जाओ, लू लग जाएगी। उसके अलावा बाहर से आके तुरंत पानी मत पियो गर्मियों के टाइम में, नहीं तो क्या है लू लग जाएगी, ऐसा कहा जाता है ना। और लू से बचाव के बहुत सारे तरीके जो है वो भी, अ, कह सकते हैं, अ, होम रेमेडीज़, वो सारी चीज़ें भी की जाती हैं। तो बच्चे इस लू जो है इसको बहुत अच्छे से जानते हैं कि ये वार्म विंड होती है। ठीक है, अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नाम से जानी जाती है। Loo are hot dusty dry winds. ठीक है, नेक्स्ट है Mango showers. Mango showers इसका नाम क्यों पड़ा? क्योंकि ये, अ, इस समय जो, अ, रेन होती है, ठीक है, मंथ ऑफ अप्रैल में, तो ये इस, इस समय जो रेन होती है वो Mango की फसल के लिए बहुत अच्छी होती है साउथ इंडिया की तरफ, ठीक है। तो इसीलिए साउथ इंडिया की तरफ इनको Mango showers के नाम से जानते हैं। अब थोड़ा सा यहाँ पर देख लेते हैं। तो these occurs in the South India during April May. April May के दौरान Mango showers पड़ती है, जो कि Mango की फसल के लिए बहुत अच्छी होती है। साथ ही साथ टी, कॉफ़ी, ठीक है, टी, कॉफ़ी इन सब के लिए, चेरी, इन सब के प्लांट्स के लिए बहुत ही अच्छी होती है। उनकी ग्रोथ में ये हेल्प करती है, Mango है इनके राइप होने में हेल्प करती है, तो इसलिए इनको Mango showers के नाम से जानते हैं। जैसा हमने कहा अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नाम से जानते हैं, तो केरला वहाँ पर Mango showers के नाम से जानते हैं। वहीं पर कर्नाटका की तरफ आ जाएँ, चेरी की खेती के लिए अच्छी होती है, तो वहाँ पर इसको चेरी ब्लॉसम के नाम से जानते हैं। क्योंकि ये अप्रैल मई में आते हैं इसलिए हम इनको प्री मानसून शावर्स के नाम से भी जानते हैं। तो बच्चों यहाँ हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है, बट अभी चैप्टर नहीं कंप्लीट हुआ है। तो चैप्टर कंप्लीट करने के लिए मिलते हैं next video at LearnoHub. LearnoHub free है पर बेस्ट है।